Varsity jackets 2022 का सबसे बड़ा ट्रेंड, लेकिन इनको पहनने कैसे, पांच लुक्स के बारे में बात करेंगे, जिसमें हम बात करेंगे स्ट्रीट स्टाइल के बारे में, स्पोर्ट्स लुक के बारे में, कैजुअल लुक के बारे में, एलिगेंट लुक के बारे में, इवन की मोनोक्रोम लुक के बारे में भी। पहले स्टार्ट करते हैं स्पोर्ट्स लुक से। varsity jackets को स्पोर्ट्स लुक के हिसाब से पहनने के लिए आप क्या कर सकते हो कि आप नीचे अपनी हुडी पहन सकते हो। अगर आपके पास प्लेन हुडी है देन आप प्लेन हुडी पहनो, लेकिन अगर आपके पास कुछ प्रिंट वगैरह बने हो ना आगे हुडी पे, वो भी varsity jackets के साथ चल जाएंगी। क्यों? क्योंकि varsity jackets का मतलब ही यही है बोल्ड होना। यहाँ पे इन्होंने देखे varsity jackets को कैसे पहना हुआ है, नीचे प्रिंटेड शर्ट पहनी हुई है, देन उसके ऊपर हमारी varsity jacket पहनी हुई है, साथ में चंकी शूज पहने हुए हैं विद स्ट्रेट फिट जीन्स के साथ। लेकिन आप उसके जब आप हुडी पहनोगे तब आप क्या कर सकते हो कि अपनी हुडी की जो आपकी कैप है वो पीछे से आपको कुछ इस तरह से निकालनी है, देन उसके ऊपर आपको varsity jacket पहननी है। साथ में आप अपना आप जॉगर्स भी पहन सकते हो, आप अपनी जीन्स भी पहन सकते हो अगर आप अपना जीन्स वगैरह में कंफर्टेबल हो, और साथ में आप पहन सकते हो अपने स्नीकर्स। लेकिन अगर आप varsity jacket को स्ट्रीट लुक के साथ पहनना चाहते हो, जो मुझे पर्सनली बड़ी फेवरेट लगी जब मैंने इसे कैरी किया, मैंने क्या किया हुआ है यहाँ पे देखिए, स्ट्रीट लुक की तरह इसे ही कैरी किया हुआ है। मैंने क्या किया है कि एक लॉन्ग टी शर्ट पहनी है। लॉन्ग टी शर्ट कहने का क्या मतलब है, मेक श्योर कि जहां पे आपकी varsity jacket खत्म हो रही है आपकी टी शर्ट नीचे से उससे बाहर आनी चाहिए। थोड़ी आ जाए अगर आप ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं हो, लेकिन जैसे मैंने काफ़ी मेरी टी शर्ट देखे काफ़ी पीछे से बाहर आ रही है एंड देन साइडों से भी बाहर आ रही है। उसके साथ मैंने नीचे पहना है ब्लैक कलर का ही जॉगर्स। लेकिन इसमें छोटी छोटी बातें, बोनस पॉइंट जो मैं आपको यहाँ पे देना चाहता हूँ, छोटी छोटी बातें जो आपके काम आएंगी ही आएंगी, वही आपको क्राउड से हटके दिखाएंगी कि जो मैंने जॉगर्स पहने हैं वो देखो, वो अपना एंकल से देखो कैसे है, एंकल पे थोड़ा सा इकट्ठा हो रहा है, जिससे क्या आ रहा है कि बैगी फिट आ रही है। अगर आप बादशाह की ये फोटो पे देखो, उन्होंने देखे जॉगर्स कैसे पहना है विद जैकेट। हालांकि ये varsity jacket नहीं है, लेकिन फिर भी अगर हम इसके साथ varsity jacket भी अगर वो पहन लेते तो और भी अच्छा होता, हमारी वीडियो बनाने में काम आ जाता। जस्ट बिकॉज कि इनका जॉगर्स देखो कैसे इन्होंने रिलैक्स्ड फिट के साथ पहना हुआ है। ऐसे ही मैंने भी जो ये मेरा जॉगर है इसको मैंने रिलैक्स फिट के साथ पहना है, विद जो टी शर्ट है उसको थोड़ा सा लंबा पहना है और ऊपर से पहनी है varsity jacket विद स्नीकर्स। क्या फाड़ एक स्ट्रीट स्टाइल लुक आ रही है। और इसमें एक्स फैक्टर ऐड करने के लिए साथ में मैंने पहनी है चेन। हाँ, चेन वैसे मैंने वीडियो के लिए ही पहनी है, मैं अपनी डेली लाइफ में चेन वगैरह पहनना इतना ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं होता, लेकिन हाँ अगर आप चेन वगैरह पहनने में इतना ज़्यादा कंफर्टेबल हो then you can go for it. मैंने आपको पहन के दिखा दिया है। लेकिन varsity jacket और बॉम्बर जैकेट में डिफरेंस क्या है? ये varsity jacket ही क्यों है, ये बॉम्बर जैकेट क्यों नहीं है, पता है आपको? नहीं पता तो कोई बात नहीं, मैं वीडियो के आगे बताता हूँ, क्योंकि आई बिलीव कि एक लड़का जिसे अच्छी तरह फैशन सेंस की नॉलेज है उसे पता होना चाहिए कि varsity jacket और बॉम्बर जैकेट में फर्क क्या होता है। अगर आप ज़्यादा एक्सपेरिमेंट नहीं करते, बिल्कुल सेफ प्ले करना चाहते हो, then casual look is perfect for you. यहाँ पे देखिए मैंने क्या किया है कि अपनी प्लेन sweatshirt पहनी है एंड बिलीव मी अगर आपको ये sweatshirt लेनी है, मुझे कलर बहुत ज़्यादा पसंद आया था इस sweatshirt का, लाइट पिंक, एग्जैक्टली जैसा हम लड़कों को पहनना चाहिए। सेवन डबल नाइन के आसपास है, बहुत ही H&M जैसा ब्रांड सेवन डबल नाइन ऐसी स्वेटशर्ट आपको मिल रही है जो कि ओवर साइज है। देखो पहनी, अकेली स्वेटशर्ट पहनी भी देखो कितनी अच्छी लग रही है, बिल्कुल एक परफेक्ट जैसे ओवर साइज होनी चाहिए। लेकिन अगर इसके साथ आपको varsity jacket पहननी है then obvious है कि इसके ऊपर एक varsity jacket पहन लो। ये एक परफेक्ट कैजुअल लुक होगी varsity jacket के साथ। और जब गर्मी वगैरह ज़्यादा लगे अपनी varsity jacket उतार दो और अकेली स्वेटशर्ट भी पहन लो। ये एक परफेक्ट लुक हो सकती है डेट पे जाने के लिए, मूवी शूवी देखने जाने के लिए या फिर कॉलेज में पहन के जाने के लिए। नेक्स्ट आ जाती है हमारी मोनोक्रोम लुक। देखो कैजुअल लुक जो है वो बहुत से लोगों ने पहनी होगी, लेकिन जो ये मोनोक्रोम लुक है ये आपने ही पहनी होगी क्योंकि आप Be Ghent देख रहे हो। इसमें क्या है देखें, मैंने मैंने जीन्स के साथ कैरी की है, लेकिन आप इसे जो हमारे कोएड सेट्स आ रहे हैं आजकल उनके साथ भी कैरी कर सकते हो। देखिए मैंने जीन्स के साथ कैसे कैरी की है कि नेवी ब्लू जीन्स पहनी है, उसके साथ नेवी ब्लू ही मैंने हुडी पहनी है। अब हुडी, अगर आप ये हुडी भी देना चाहते हो, ये भी H&M की हुडी है। इसकी अगेन जो इसका फैब्रिक है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, अगेन मोटा है, आपको सर्दियों से बचाएगा। लेकिन और जो इसके आगे पॉकेट है उसकी पॉकेट की लेंथ भी काफ़ी अच्छी है, आपके दोनों हाथ बड़े आराम से अंदर जाएंगे, <laughs> ऐसे करने की जरूरत नहीं होगी, आपके हाथ भी गर्म रहेंगे। लेकिन अब लुक की बात कर लेते हैं। देखिए मैंने नेवी ब्लू जीन्स के साथ ही पहनी है, नेवी ब्लू कलर की ही हुडी, और उसके ऊपर मैंने पहनी है अपनी varsity jacket. जब भी आपके अपर वेयर और बॉटम वेयर का जो कलर होता है वो सेम ही शेड में होता है, उसे मोनोक्रोम लुक कह सकते हैं। या फिर यहाँ पे देखिए कोट सेट के साथ ही varsity jacket पहनी हुई है, कितनी रिलैक्स्ड लुक आ रही है। ये एक परफेक्ट लुक होगी एयरपोर्ट लुक के लिए या फिर अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं उसके लिए। अगली बात करते हैं हमारी एलिगेंट लुक की, वन ऑफ my favourite. लेकिन उससे पहले मैं आपको varsity jacket और बॉम्बर जैकेट में डिफरेंस बता देता हूँ। वो ये है कि varsity jacket में हमेशा बटन्स लगे होते हैं, जिप नहीं लगी होती जो ओरिजिनल varsity jacket होती है, लेकिन बॉम्बर जैकेट में जिप लगी होती है। अगला डिफरेंस varsity jacket में ये होता है और बॉम्बर जैकेट में ये होता है कि varsity jacket की जो बाजू होती है और जो इसका ये एरिया होता है, इन दोनों का कलर अलग अलग होता है। बॉम्बर जैकेट्स में पूरा कलर एक ही होता है, लेकिन जो रियल varsity Jackets होती हैं, रियल उसके हिसाब से ही बनी गई होती हैं। जो ये वाला एरिया होता है ये वूल का होता है और जो ये आर्म्स का एरिया होता है ये लेदर का होता है। ये डिफरेंस होता है varsity और बॉम्बर में। अगेन अगर आप क्राउड से हट के देखना चाहते हो, और ये लुक मैं जरूर कैरी करूंगा जब भी मैं किसी फंक्शन में जाऊंगा, जब ठंड बहुत ज्यादा होगी, क्योंकि ये ज्यादा ठंड वाली ही लुक है। इसमें क्या करना है कि आपको हाई नेक पहननी है एंड उसके ऊपर varsity jacket पहननी है। जैसे कि यहाँ पे देखें, यहाँ पे मैंने ब्लैक कलर की हाई नेक पहनी है, उसके तो varsity jacket पहनी है, साथ में मैंने नेवी ब्लू जीन्स पहनी है। लेकिन रियल में मैं कैप नहीं पहनूंगा, वो तो मैं ये वीडियो बना रहा था, मुझे बाल सेट करने में थोड़ा सा मैं लेजी हो गया सिर्फ एक लुक के लिए। लेकिन रियल में जब मैं इसको कैरी करूंगा तो मैं कैप नहीं पहनूंगा, हाई नेक के साथ मैं बाल वगैरह अपने पूरे स्टाइल करवा के इस लुक को कैरी करूंगा। लेकिन यहाँ पे मैं बोनस टिप क्या ऐड करना चाहता हूँ, अगर आपको इस लुक से सही तरीके से कैरी करना है, वो ये है कि देखो मैंने नीचे कैसे varsity Jackets को बटन है उनको बंद किया हुआ है। पहले किसी भी लुक में बटन बंद नहीं है, लेकिन सिर्फ इसी लुक में ही बटन बंद है। और अगली चीज क्या है, एक तरह से varsity jacket को पीछे हल्का हल्का शोल्डर से पीछे की ओर घेरा हुआ है, जिससे क्या आ रहा है कि एक तो जो शोल्डर चौड़े होने की लुक आ रही है और एक हल्का सा एलिगेंट प्लस हल्की सी आप कैजुअल वाइब दे रहे हो, जिससे आपको पता है कि आपने किस चीज़ को किस तरह से कैरी किया है। और जितने भी प्रोडक्ट्स इस वीडियो में दिखाए हैं सारे प्रोडक्ट्स का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, you can go and buy. बहुत अच्छे ऑफर्स चल रहे हैं और आपके बजट में भी होंगे। तो ये थी वीडियो varsity jacket के ऊपर पांच तरह के लुक्स। वीडियो पसंद आई like comment share and subscribe. मैं आपका यार दोस्त rishi arora साइनिंग ऑफ, मिलते हैं अगली वीडियो में।